आज 17 जून है और 17 जून से रिलेटेड सारे मोस्ट इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर को हम लोग पढ़ेंगे तथा उससे जुड़े हुए तथ्यों को भी समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत चीन सीमा विवाद के किस क्षेत्र में भारतीय 20 जवान शहीद हो गए? ऑप्शन ए है Galwan river valley, option B है पैंगोंग झील, ऑप्शन सी है हॉट स्प्रिंग गोगरा क्षेत्र में और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है गालवान रिवर वैली, यानी ऑप्शन ए सही है। पूर्वी लद्दाख में galwan ghati में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर भारत और चीनी सैनिकों के बीच हिंसक झड़प में भारत के 20 सैनिकों की शहीद होने की पुष्टि हुई है। न्यूज एजेंसी एएनआई ने सरकार के सूत्रों से इस बात की पुष्टि की है। हालांकि चीन की तरफ से क्षति के बारे में सटीक संख्या की जानकारी नहीं दी गई है। आइए समझते हैं कि आखिर भारत चीन विवाद क्या है। अभी तक भारत चीन सेना में क्या-क्या घटनाएं घटित हुई हैं। 5 और 6 मई को लद्दाख के पेंगोंग त्सो लेक एरिया में झड़प हुई और दोनों पक्षों के सैनिक घायल हो गए। इसके बाद गालवान रिवर वैली में टकराव हुआ और फिर हॉट स्प्रिंग गोगरा में चीनी सैनिक आ गए। इन इलाकों में भी बंकर बना दिए गए हैं। वर्तमान में तीन जगहों पर मिलिट्री आमने सामने है। वो तीन जगह कौन-कौन से हैं? पहला है गालवान रिवर वैली। तो आइए इसको लाइव समझते हैं। इस फिगर में देखिए कि ये वाला जो हिस्सा है ये चाइना का है और ये वाला हिस्सा भारत का है और ये आपका गालवान वैली है। बता दें कि जब भारत और चाइना के बीच झड़प नहीं हुआ था तो चाइनीज़ सैनिक यहाँ पर थी, लेकिन जब भारत और चाइनीज़ सैनिक के बीच झड़प हो गया तो चाइनीज़ सैनिक यहाँ से उतर के यहाँ पर आ गई। ये क्षेत्र जो है भारतीय सेना का है और चाइनीज़ सेना यहाँ पर आकर अपना जो है टेंट लगा ली, जिससे अब ये दोनों सेनाओं के बीच आपस में हमेशा झड़प होता रहता है। कहाँ पर? गालवान वैली पर। और इसी गालवान वैली पर हाल ही में भारतीय सेना के 30 जवान शहीद हुए हैं। गालवान वैली इसलिए हमारे लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि गालवान वैली के आगे इधर काराकोरम श्रेणी है और काराकोरम श्रेणी में तैनात सैनिकों के लिए जो ट्रुप्स सामान हैं इसी वैली से होकर जाते हैं, इसलिए ये गालवान वैली हमारे लिए महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट जो विवादित क्षेत्र है वो है पैंगोंग तसे लीक, यानी ये जो देख रहे हैं ये वही झील है जो विवादित है। इसमें आठ फिंगर के एरिया बने हुए हैं, जो पर्वतों में आठ उंगली नुमा फिंगर बने हुए हैं। यहाँ पर बंजर माउंटेन की सीरीज है जो फिंगर शेप में दिखती है। देख लीजिए, ये देखिए फिंगर शेप में उंगलियों नुमा निकली हुई है, इसी को हम लोग आठ फिंगर कहते हैं। इंडिया का पोस्ट फोर्थ फिंगर पर है। ये जो आप देख रहे हैं फोर्थ फिंगर, जो ये फोर्थ लिखा है, यहाँ पर इंडिया का पोस्ट है। ये जो रेड रेड दिख रहा है आईटीबीपी इंडियन आर्मी बेस यहीं पर स्थित है। और जबकि चीन चीनी का पोस्ट, चाइनीज पोस्ट आठवें नंबर पर है। भारत कहता है कि एलएसी जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है वो आठवीं फिंगर से गुजरता है, यानी जो ये आठवां फिंगर है यहाँ से लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल गुजरता है। लेकिन चीन कहता है कि नहीं, यह दूसरे पिलर से या दूसरे फिंगर से यहाँ से गुजरता है। चाइनीज कहता है कि नहीं, ये यहाँ से गुजरता है। इसलिए जो ये बीच का क्षेत्र है, ये दोनों सेनाओं के बीच का जो क्षेत्र है, इसी क्षेत्र को लेकर हमेशा झड़प होता रहता है। और पाँच से छः मई को चीनी सेना फिंगर फोर पर आ गई थी। यहाँ पर जो चाइनीज सेना फिंगर आठ पर थी वो यहाँ से आकर फिंगर फोर पर आ गई थी। और यहीं पास में आईटीबीपी के जो बेस है इंडियन, इसी के 500 मीटर दूरी पर आकर ये यहाँ से टकराव करने लगी, पत्थरबाजी करने लगी और दोनों तरफ से सैनिक घायल हुए। लेकिन चीन, चीनी सेना की टुकड़ी ने इस इलाके में क्या कर लिया, बंकर बना लिया है तथा इस इलाके में अपना प्रभाव दिखा रही है। यह जगह इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है भारत के लिए क्योंकि उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के समय यहाँ पर इंडियन आर्मी ने चाइनीज सेना को ज़बरदस्त जवाब दिया था। नेक्स्ट विवादित क्षेत्र है ये जो आप देख रहे हैं, इसको हम लोग हॉट स्प्रिंग गोगरा कहते हैं। यही जो है तीसरा विवादित क्षेत्र है। यह क्षेत्र आईटीबीपी और आर्मी का बड़ा कैंप है। ये जो रेड आप देख रहे हैं ये आईटीबीपी और आर्मी का कैंप है। यह क्षेत्र उन्नीस सौ बासठ के युद्ध की वजह से भी महत्वपूर्ण है। इसी के पास करीब 500 से 600 मीटर की दूरी पर चीनी सैनिक आ गए हैं और भारत का मानना है कि ये वाला इलाका मेरा है, जबकि चीन कहता है कि नहीं, ये इलाका, ये जो गोगरा स्प्रिंग गोगरा है, ये मेरा इलाका है। असल में उन्नीस सौ बासठ में यह तय कर लिया गया था कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के एक तरफ इंडियन आर्मी रहेगी और दूसरी तरफ चाइनीज आर्मी, लेकिन दोनों की मिलिट्री ने अपने अपने मैप को एक्सचेंज नहीं किया है, इसलिए इन दोनों में अभी भी यह झड़प होता रहता है। ऐसे में यह मामला बड़ा बनता चला जा रहा है।
विश्व निवेश रिपोर्ट 2020 के अनुसार भारत एफडीआई निवेश में किस रैंक पर स्थित है? ऑप्शन ए है दसवां, ऑप्शन बी है नौवां, ऑप्शन सी है आठवां और ऑप्शन डी है सातवां। तो इसका सही आंसर है नौवां, यानी ऑप्शन बी सही है। विश्व निवेश रिपोर्ट 2020 के अनुसार भारत 2019 में नौवां सबसे बड़ा एफडीआई निवेश वाला देश है। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत का एफडीआई 2018 में 42 मिलियन अमेरिकी डॉलर से बढ़कर 2019 में इक्यावन मिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है। वहीं एशिया के क्षेत्र में भारत शीर्ष पाँच देशों में शामिल है। रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक एफडीआई प्रवाह में इस साल 40 प्रतिशत की कमी आ गई है। 2005 के बाद का यह पहला मौका है जब वैश्विक एफडीआई एक ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर से नीचे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई के अनुसार स्वतंत्र भारत में अब तक कितनी बार मंदी आ चुकी है? ऑप्शन ए है दो बार, ऑप्शन बी है तीन बार, ऑप्शन सी है चार बार और ऑप्शन डी है पाँच बार। तो इसका सही आंसर है चार बार, यानी ऑप्शन सी सही है। आरबीआई के अनुसार स्वतंत्र भारत ने अब तक चार मंदी का सामना किया है। आरबीआई के अनुसार उन्नीस सौ उनसठ, उन्नीस सौ छाछठ, उन्नीस सौ तिहत्तर और 1980 में भारत में मंदी आ चुकी है। मंदी को देश की आर्थिक गतिविधियों के साथ साथ बिक्री, आय और रोजगार में गिरावट के रूप में परिभाषित किया गया है। बता दें कि उन्नीस सौ अट्ठावन में भारत की जीडीपी माइनस एक दशमलव दो प्रतिशत थी और उन्नीस सौ छाछठ में माइनस तीन दशमलव छः प्रतिशत, उन्नीस सौ तिहत्तर में माइनस जीरो दशमलव तीन दो प्रतिशत और उन्नीस सौ अस्सी में माइनस पाँच दशमलव दो प्रतिशत थी। कोविड नाइन्टीन के कारण भारत के सामने मौजूदा आर्थिक संकट पिछली सभी चारों मंदी के मुकाबले सबसे खराब है, जिसका आकलन भी नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और नेपाल ने किस मंदिर के परिसर के बुनियादी ढांचे में सुधार के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शन ए है पशुपतिनाथ मंदिर, ऑप्शन बी है मनकामना मंदिर, ऑप्शन सी है मुक्तिनाथ मंदिर और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है पशुपतिनाथ मंदिर, यानी ऑप्शन ए सही है। भारत और नेपाल ने पशुपतिनाथ मंदिर परिसर के बुनियादी ढांचे में सुधार के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। भारत के संघीय मामलों के मंत्रालय सॉरी नेपाल के संघीय मामलों के मंत्रालय और भारतीय दूतावास के बीच समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं।
समझौते के तहत भारत ने दो दशमलव तीन तीन करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता देने का वादा किया है। पशुपतिनाथ मंदिर नेपाल का सबसे बड़ा मंदिर परिसर है। यह नेपाल के बागमती नदी पर स्थित है। यह मंदिर यूनेस्को की विश्व धरोहर में से एक है। बता दें कि नेपाल की संसद ने हाल ही में राजनीतिक मानचित्र को नया रूप देने के लिए संशोधन विधेयक पारित किया है। नए नक्शे में काला पानी, लिपुलेख और लिपुआधुरा को शामिल किया जाना है। यह क्षेत्र विवादित है और भारत तथा नेपाल दोनों इस पर दावा कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस थिंक टैंक ने भारत और चीन के परमाणु हथियार में वृद्धि दर्ज की है? हाल ही में किस थिंक टैंक ने भारत और चीन के परमाणु हथियार में वृद्धि दर्ज की है? ऑप्शन ए है Swedish think tank, option B है अमेरिकी थिंक टैंक, ऑप्शन सी है ब्रिटिश थिंक टैंक और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर है British think tank. British think tank ने स्प्री ईयर बुक के माध्यम से बताया कि भारत और चीन अपने परमाणु शस्त्रागार में वृद्धि कर रहे हैं। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत के डेढ़ सौ परमाणु वार हेड हैं, जिनमें से भारत ने 48 परमाणु बम अपने वायुसेना को सौंप रखा है। वहीं चीन ने बैलिस्टिक मिसाइलों को संचालित करने के लिए 240 से अधिक वारहेड को सौंप रखा है। बता दें कि स्प्री के अनुसार दुनिया के नौ प्रमुख परमाणु सशस्त्र युक्त देश हैं। पहला है अमेरिका, दूसरा है ब्रिटेन, तीसरा है रूस, चौथा है फ्रांस, पांचवा है भारत, छठा है पाकिस्तान, सातवां है चीन, आठवां है उत्तर कोरिया और नौवां है इजराइल। इसमें शामिल है। पूरे विश्व में तेरह हजार चार सौ से अधिक परमाणु हथियार विश्व में उपलब्ध हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला गैस ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म किसने लॉन्च किया है? Option A Narendra Modi, option B Dharmendra Pradhan, option C Rajnath Singh और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर है धर्मेंद्र प्रधान, यानी ऑप्शन बी सही है। इंडियन एनर्जी एक्सचेंज ने पहला गैस ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। इस प्लेटफॉर्म का उद्घाटन पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने किया है। यह प्राकृतिक गैस की भौतिक डिलीवरी के लिए पहला ऑनलाइन प्लेटफॉर्म होगा। इस प्लेटफॉर्म में प्राकृतिक गैस का व्यापार रुपए में किया जाएगा। न्यूनतम आवंटन का आकार 100 मिलियन ब्रिटिश थर्मल यूनिट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला संक्रामक रोग निदान लैब को किसने लॉन्च किया है? Option A Narendra Modi, option B Rajnath Singh, option C Nirmala Sitharaman और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर है नरेंद्र मोदी, यानी ऑप्शन ए सही है। भारत का पहला संक्रामक रोग निदान लैब को नरेंद्र मोदी ने लॉन्च किया है। यह लैब आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत बनाया गया है। इस लैब का निर्माण रिकॉर्ड आठ दिनों में किया गया है तथा इसका निर्माण जैव प्रौद्योगिकी विभाग की सहायता से किया गया है। यह लैब प्रतिदिन 200 एलिसा टेस्ट कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रस्तावित रूस भारत चीन त्रिपक्षीय सम्मेलन का मुख्य बिंदु क्या होगा? ऑप्शन ए है भारत चीन विवाद, ऑप्शन बी है ब्रिक्स पर चर्चा, ऑप्शन सी है उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारे और ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। तो बता दें ऑप्शन डी सही है, उपयुक्त सभी। भारत के विदेश मंत्री श्री एस जयशंकर रूस और चीन के साथ 22 जून को संयुक्त आभासी सम्मेलन आयोजित करेंगे। इस दौरान विदेश मंत्री भारत और चीन सीमा विवाद पर चर्चा करेंगे तथा यह बैठक रूस की पहल के साथ बुलाई जा रही है। बता दें कि इसके साथ ही रूस शंघाई सहयोग संगठन ब्रिक्स पर चर्चा का विस्तार और उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारे पर भी चर्चा करेगा। ये था आज का हमारा प्रमुख करंट अफेयर। हमारे इस वीडियो को लाइक करते हुए अधिक से अधिक शेयर करें तथा हम नए अगर आप हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।